नमस्कार, आज की इस वीडियो में आपको MS Word में Text Editing Tools के बारे में बताऊंगा कि Text Editing Tools कौन-कौन से हैं और हम इनका उपयोग किस तरह से करेंगे। तो देखिए, मैं आपको पहले ये बता दूं कि MS Word में यदि आप काम करना चाहते हैं और MS Word में आप कुछ काम करके उसे पब्लिश करना चाहते हैं तो ये टूल्स को जानना और इसको उपयोग में लाना बहुत ज़रूरी है। तो M S X, MS Word में टेक्स्ट एडिटिंग जो टूल्स हैं उसमें से आप देखें, पहला है फाइंड, दूसरा रिप्लेस, तीसरा Select, चौथा Cut, पांचवा Copy और छठवां Paste. तो आप अगर देखें तो नाम से ही हमको समझ में आ रहा है कि कौन सा टूल क्या काम करेगा। फाइंड का मतलब हमको पता है, कोई चीज़ जब हम ढूंढते हैं तो उसको अंग्रेजी में फाइंड करना कहते हैं। रिप्लेस का मतलब है कि हम उसे बदल बदलना, अगर कोई चीज़ हमने फाइंड किया है या कोई वर्ड को किसी दूसरे टेक्स्ट में हमें बदलना है तो हम उसे रिप्लेस कर देंगे। Select का मतलब होता है कोई भी चीज़ को Select करना। Cut का मतलब होता है कि कोई भी चीज़ को हम Cut करके कहीं और उसे उठा करके ले जा सकें। Copy का मतलब होता है कि उसकी Copy करना। और Paste का मतलब होता है कि अगर हमने कोई चीज़ Cut या Copy किया हुआ है तो उसे हम कर्सर की जगह पे Paste कर सकें, ये Paste करना कहलाता है। फिर आप दूसरी बात ये भी याद रखें कि इनकी जो शॉर्टकट की है वो आप स्पेशली याद ही रखें, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टूल्स हैं। जब भी आप MS Word में कोई भी काम करेंगे, चाहे वो छोटा काम हो, बड़ा काम हो, या चाहे आप लेटर लिखें, रिज्यूम बनाएं, कुछ भी काम अगर आप करते हैं तो ये टूल्स आपको बहुत मदद करता है। तो आपको ये पूरे टूल्स के काम बनने चाहिए और इसकी शॉर्टकट की आपको याद होनी चाहिए। तो देखिए, पहला टूल्स की बात करते हैं तो पहला टूल्स हमारा फाइंड है। तो ये फाइंड टूल आप देखें तो ये एडिटिंग होम ग्रुप बॉक्स के एडिटिंग ग्रुप बॉक्स में ये दिया हुआ है फाइंड। अब फाइंड का मतलब अपन समझ ही गए हैं कि कोई भी चीज़ को ढूंढने के लिए। तो आप देख रहे हैं कि ये आपके सामने देखिए ये कि पूरा क्या है, डॉक्यूमेंट्स बना हुआ है। ये डॉक्यूमेंट्स में इतने सारे फाइलें बनी हुई हैं, पेजेस बने हैं। तो अब इस पेजेस में मुझे कोई वर्ड अगर ढूंढना है तो मैं क्या करूँगा, जनरली मैं फाइंड में क्लिक करूँगा। यहाँ पे ऐसा एक बॉक्स आया, नेविगेशन बॉक्स आया। ये देखिए, ये 2013, 2016 और 2019 में ऐसा बॉक्स या ऐसा आपको नेविगेशन दिखाई देगा या इस तरह से आपको इंटरफेस दिखाई देगा। तो अगर जो भी वर्ड आपको ढूंढना है, तो जैसे मान लीजिए मुझे अगर ढूंढना है कंप्यूटर शब्द, तो मैं कंप्यूटर लिखता हूँ और इंटर की प्रेस करता हूँ। तो देखिए, इसने बता दिया कंप्यूटर शब्द कहाँ कहाँ पे हैं लिखे हुए हैं। इस डॉक्यूमेंट में कंप्यूटर शब्द हमारा कहाँ कहाँ पे है। अगर मुझे और दूसरा मैं जानना चाहता हूँ कि और कंप्यूटर वर्ड कहाँ पे लिखा हुआ है, तो मैं इंटर की प्रेस करता जाऊँगा।
ये देखिए मैं इंटर की प्रेस कर रहा हूँ और जहाँ जहाँ कंप्यूटर वर्ड है कंप्यूटर मुझे वहाँ वहाँ पे सर्च करके दिखा रहा है। तो इस तरह से आपने देखा कि हम किस तरह से कोई भी वर्ड को कंट्रोल एफ या फाइंड की मदद से ढूंढ सकते हैं। दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि ये जो फाइंड टूल है ये सभी जगह पे काम करता है, सिर्फ MS Word बस में काम नहीं करता। आप समझ गए होंगे कि मैं ये आपसे ये बोल रहा कि MS Word बस में कंट्रोल एफ या फाइंड टूल काम नहीं करता, ये सभी कंप्यूटर के सभी एप्लीकेशंस में काम करता है। जैसे कि अगर हम एक्सेल की बात करें तो एक्सेल में अगर हमें कोई चीज़ ढूंढना है या जो हमने कोई नाम पता है, किसी का मोबाइल नंबर लिखा है, हमें ढूंढना है, तो हम फाइंड का यूज़ करेंगे। अगर हम इंटरनेट में बात करें कि हमारा रिजल्ट आया हुआ है और हमको अपना रोल नंबर ढूंढना है तो वहाँ पर भी हम कंट्रोल एफ करके फाइंड कर सकते हैं। तो कंप्यूटर में जितने भी एप्लीकेशन यूज़ करते हैं या जो भी सॉफ्टवेयर हम यूज़ करते हैं वहाँ पे अगर हमें कोई चीज़ ढूंढना है तो हम फाइंड का ही प्रयोग करते हैं। तो इसलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ कि ये चीज़ें कंप्यूटर में काम करने के लिए हमें जानना बहुत ज़रूरी है। तो आपने देख लिया किस तरह से हमने जो है फाइंड टूल्स का यूज़ किया। अब जो दूसरा टूल्स है वो है आपका रिप्लेस। तो रिप्लेस की बात करें, देखिए ये यहाँ पे रिप्लेस है, ये रिप्लेस पे हमने क्लिक किया तो रिप्लेस में आपके सामने देखिए डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ है जहाँ पे पूछ रहा है फाइंड what, फिर लिखा है रिप्लेस विथ। तो हम कोई भी वर्ड को तभी रिप्लेस कर पाएंगे जब हम उसे फाइंड कर लिए हैं, ये बात आपको याद रखना होगा। यानी रिप्लेस कब काम करेगा, जब आप उस वर्ड को फाइंड कर चुके। जैसे मैंने कंप्यूटर वर्ड को फाइंड किया, अब मुझे कंप्यूटर को जो है मान लेते हैं रिप्लेस करना है सिस्टम में, तो मैं यहाँ पे रिप्लेस विथ सिस्टम कर दिया। अब अगर मुझे केवल एक कंप्यूटर का वर्ड रिप्लेस करना है सिस्टम में तो मैं रिप्लेस बटन में क्लिक करूँगा, और अगर मैं चाहता हूँ कि डॉक्यूमेंट में जहाँ जहाँ पर कंप्यूटर शब्द लिखा है वो सभी सिस्टम में बदल जाए तो मैं रिप्लेस ऑल बटन में क्लिक करूँगा। तो मैं मेरे पास जो है कंप्यूटर वर्ड बहुत सारे हैं तो मैं जो है रिप्लेस ऑल बटन में क्लिक करता हूँ। तो जहाँ जहाँ पर सिस्टम है, जैसे यहाँ पे देखिए मैसेज दे रहा है कि सिक्स रिप्लेसमेंट, छः वर्ड उसने रिप्लेस कर दिया। तो आप जो है सॉरी यहाँ पे we made eighteen replacement, eighteen word को इसने रिप्लेस कर दिया। तो ये देखिए जहाँ जहाँ कंप्यूटर शब्द था वहाँ वहाँ पे अब आपको क्या दिखाई देगा, सिस्टम दिखाई देने लगा। ठीक है, फिर इसके बाद आप यहाँ से भी फाइंड कर सकते हैं, अगर कोई दूसरा वर्ड फाइंड करना है हमको तो देखिए फाइंड पे आए और अब हमको यहाँ दूसरा वर्ड फाइंड करना है। जैसे कि अब मैं ढूंढना चाहता हूँ कि रिप्लेस कहाँ पे लिखा हुआ है, तो मैं रिप्लेस लिखा और फाइंड नेक्स्ट कर दिया। तो ये देखिए रिप्लेस वर्ड हमको ये यहाँ पे रिप्लेस वर्ड लिखा हुआ है, यहाँ पे रिप्लेस वर्ड लिखा हुआ है और इसके बाद अब रिप्लेस वर्ड नहीं लिखा हुआ है।
तो हम इस तरह से जो है इस डायलॉग बॉक्स की मदद से हम फाइंड भी कर सकते हैं, रिप्लेस भी कर सकते हैं। और यहाँ पे एक आपको दिखाई दे रहा है गो टू। तो गो टू में देखिए पेज नंबर, मैं यहाँ पे आपको पेज के बारे में बता रहा कि जैसे अभी मेरे पास कितने पेज का डॉक्यूमेंट है, 73 पेज का डॉक्यूमेंट है, और मैं किस पेज पे हूँ, 65 नंबर के पेज में हूँ। ठीक है, मैं, मेरे सामने जो पेज खुला है वो कौन सा है, 65, और मेरे डॉक्यूमेंट में कुल कितने पेज हैं, 73। तो मैं अब मुझे मान लेते हैं पेज नंबर वन पे जाना है, तो मैं यहाँ पे वन लिखूंगा और गो टू में क्लिक कर दूंगा तो मैं पहुंच जाऊंगा पेज नंबर वन में। तो देखिए यहाँ पे कुछ देर में पेज नंबर वन आएगा। देखिए यहाँ पे आ गया पेज नंबर वन। अब मुझे अगर 73 पेज पे जाना है तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा 73 और गो टू कर दूंगा, तब मैं पहुँच जाऊंगा 73 नंबर के पेज में, यहाँ पे पहुँच जाऊंगा 73, ये 73 नंबर के पेज में मैं पहुँच गया। तो इस तरह से हम जो है गो टू कर सकते हैं। अभी हमने पेज का किया, फिर इस तरह section, line, book mark, comment और फुट नोट पर भी हम जो है गो टू कर सकते हैं। जहाँ जहाँ पे सेक्शन है, जहाँ जहाँ लाइनें हैं, जहाँ जहाँ बुक मार्क हैं, जहाँ जहाँ पर कमेंट हैं, जहाँ जहाँ पर फुट नोट्स हैं। अब ये चीज़ें क्या होती हैं अभी हमारे पास है नहीं, हमको पता नहीं है, क्योंकि अभी हम न्यू लर्नर हैं <clears throat> तो इसलिए अभी हम पेज का हमने यहाँ पे एग्जाम्पल लिया, फिर धीरे धीरे आपको ये चीज़ें पता चल जाएंगी। तो आपने देखा किस तरह से हमने फाइंड, रिप्लेस और गो टू किया। तो उम्मीद करता हूँ आपके समझ में आ गया होगा ये। तो अपन इसे क्लोज करते हैं। अब बात करते हैं Cut Copy Paste की। तो Cut Copy Paste बिल्कुल सिंपल है, देखिए कैसे यूज़ करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। जैसे ये लिखा हुआ देखिए पावर पॉइंट यहाँ पे लिखा है, मैंने इसको Select किया। Select करके अब मैं चाहता हूँ कि ये पावर पॉइंट जो वर्ड है या फिर ये पूरा का पूरा प्रश्न मैंने Select किया और मैं चाहता हूँ कि जो प्रश्न है ये आखिरी नंबर यानी कहाँ पे आए, पाँच नंबर के बाद आए। ठीक है, तो मैंने इसको क्लिक किया और ये Cut पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे Cut, Cut पे क्लिक किया, देखिए ये जो प्रश्न जो मैंने Select किया था वो यहाँ से क्या हो गया, Cut हो गया। अब मुझे कहाँ पे चाहिए, ये यहाँ पे चाहिए, तो मैं कर्सर रखता हूँ, इंटर की प्रेस करता हूँ और Paste में क्लिक करता हूँ। <clears throat> तो जो मैंने Cut किया था वो कर्सर की जगह पे Paste हो गया। अब इसी तरह अगर मैं Copy करता हूँ तो Copy में क्या होगा, तो मान लेते हैं कि मुझे इसी लाइन को दोबारा लिखना है, तो मैंने इसको Select किया और मैं ये Copy में क्लिक करता हूँ। <clears throat> ये मैंने Copy में क्लिक किया। अब मुझे उस जो मैंने Copy किया है उसे मुझे लाना है तो मैं Paste में क्लिक करूँगा, तो जैसे यहाँ पे Paste हो गई। अब ये काम जो है अगर आप शॉर्टकट की से करेंगे तो बहुत जल्दी और बहुत अच्छा होगा। तो शॉर्टकट की कैसे, जैसे मुझे इसे Cut करना है तो मैंने Select किया और कंट्रोल एक्स किया तो देखिए ये Cut हो गया। अगर मुझे Paste करना है तो मैंने आपको Paste की शॉर्टकट की बताया कंट्रोल प्लस we. मैंने कंट्रोल प्लस we किया तो ये Paste हो जाएगा। अगर मुझे Copy करना है तो Select करिए और कंट्रोल के साथ सी दबाइए, ये Copy हो गया। जहाँ पर भी चाहिए वहाँ पे कर्सर को आप रखें, ये जो ब्लिंक कर रहा है इसे हम कर्सर बोलते हैं, और आप कीबोर्ड से control plus V button press करें तो ये Paste हो जाएगा। तो इस तरह से हम शॉर्टकट की मदद से भी हम आसानी से इसे Cut Copy Paste कर सकते हैं। तो ये टूल्स थे जिसे हम Text Editing Tools कहते हैं। तो चलिए हम Text Editing Tools में एक बार फिर से यहाँ पे मैं लिखता हूँ हमारा Text Editing Tools, ये हम आ गए। तो मैंने आपको Text Editing Tools जो है, सॉरी कहाँ चला गया, तो ये Text Editing Tools में मैंने आपको find, replace, select, cut, copy, paste के बारे में बताया, जो कि बिल्कुल सिंपल है। और ये जो टॉपिक है ये एग्ज़ाम में जो है अलग-अलग प्रकार से पूछे जाते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे कभी-कभी ये प्रश्न आता है कि टिप्पणी में आ जाएगा कि भाई इसके बारे में आप टिप्पणी करें, और यहाँ पे लिख देगा कि पहले नंबर पे फाइंड, दूसरे पे रिप्लेस, तीसरे पे Select. अब Select की बात अगर करें, फिर Cut Copy Paste, तो Select मतलब देखिए जो हम माउस से ऐसे पकड़ के ड्रैग कर रहे हैं ये Select करना कहलाता है। ठीक है, Select करने के कई सारे तरीके हैं। तो फिलहाल अभी जो मैं आपको बता रहा हूँ ये माउस से ड्रैग करना है। फिर आप जो है इसे कंट्रोल दबा करके भी Select कर सकते हैं, या फिर कंट्रोल के साथ ए बटन प्रेस करेंगे Select ऑल हो जाता है। तो MS Word में कई अलग-अलग प्रकार से हम Select करते हैं। तो Select करने की जो प्रोसेस है वो सिंपल, अभी आप जो है माउस से ड्रैग वाला सीखें, एक ये हो गया, और दूसरा जो है कंट्रोल ए के बारे में जाने। कंट्रोल ए क्या करेगा, जितने पेज में हमने ली, जैसे हमारे पास कितने पेज हैं, 73 पेज हैं, तो 73 पेज के पूरे कंटेंट एक साथ Select हो जाएंगे। Select ऑल का मतलब हुआ। और अगर हमें किसी विशेष लाइन को Select करना है, किसी वर्ड को, तो बस माउस पकड़े और इस तरह से ड्रैग करें। ड्रैग मतलब पकड़ के माउस को खींचना है आपको लेफ्ट बटन दबाते हुए, तो वो चीज़ Select हो जाएगी। तो मैं आपको बता रहा था कि ये जो टॉपिक है ये एग्ज़ाम में जो है अलग-अलग प्रकार से पूछते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि टिप्पणी में पूछ लेगा, या फिर आप मान लीजिए कभी अंतर की फाइंड और रिप्लेस में अंतर बताएं, या फिर ये आ जाएगा Cut और Copy में अंतर बताएं, या Cut Copy Paste के बारे में बताएं। तो ये टूल्स एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं माखनलाल के एग्ज़ाम में। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.